एक फिल्म आ रही है Gangubai Kathiawadi. Alia Bhatt lead role में है और इसे डायरेक्ट कर रहे हैं Sanjay Leela Bhansali. अभी फिल्म की shooting पूरी भी नहीं हुई कि फिल्म कानूनी पचड़ों में फंसती नजर आ रही है। इसके खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया गया है। shooting रोकने की मांग की जा रही है। Aaj Tak की रिपोर्ट के मुताबिक ये केस असल गंगूबाई के बेटे Babuji Raoji Shah ने फाइल किया है। उन्होंने फिल्म के मेकर्स के खिलाफ केस दर्ज करवाया है। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। यूं तो फिल्म में असल गंगूबाई की रियल लाइफ और उनका स्ट्रगल दिखाया जा रहा है, लेकिन फिल्म की कहानी बेस्ड है S.Hussain Zaidi की किताब Mafiya queen of mumbai पर। इस किताब में हुसैन जैदी ने Gangubai Kathiawadi के बारे में भी बताया है और उन्होंने किताब में रिपोर्टर जेन बोर्गिस की ओरिजिनल रिसर्च के आधार पर बातें लिखी हैं। अब गंगूबाई के बेटे ने इस किताब की कुछ बातों को मानहानिकारक बताया है। उन्होंने पेज पचास से लेकर उनहत्तर के बीच को गलत बताया है। उनका कहना है ये किताब उनके प्राइवेट मामलों में दखल देती है। बाबूजी रावजी ने बीस दिसंबर को बॉम्बे सिविल कोर्ट में मामला दर्ज करवाया। उन्होंने किताब से कुछ चैप्टर हटाने की मांग की और फिल्म की shooting रोकने की भी मांग की है। साथ ही किताब की प्रिंटिंग और बिक्री पर भी प्रतिबंध लगाने की मांग रखी है। कोर्ट ने बाईस दिसंबर को मामले की सुनवाई की और Sanjay Leela Bhansali को जवाब दाखिल करने के लिए सात जनवरी तक का समय दिया। बाबूजी रावजी के वकील हैं नरेंद्र दुबे। उन्होंने एक मीडिया पोर्टल से कहा कि जब से फिल्म का पोस्टर वगैरह सामने आया है तब से गंगूबाई के परिवार को परेशान किया जा रहा है। उनके परिवार को लेकर अफवाहें फैलनी शुरू हो गई हैं और परिवार के लोगों को वेश्या के परिवार के लोग बुलाया जा रहा है। कौन थी गंगूबाई? गंगूबाई वो सेक्स वर्कर थीं जिन्होंने सेक्स वर्कर्स के अधिकारों के खिलाफ आवाज उठाई, प्रधानमंत्री तक के पास पहुंच गई। उनकी तस्वीर कमाठीपुरा की हर सेक्स वर्कर अपने पास रखा करती थी। माफिया क्वींस ऑफ मुंबई किताब के मुताबिक सोलह बरस की उम्र में गंगूबाई गुजरात के काठियावाड़ से मुंबई आई थी। उन्हें शादी के बहाने धोखा देकर मुंबई लाया गया और कमाठीपुरा में बेच दिया गया। गंगूबाई ने विरोध किया लेकिन किसी ने कुछ नहीं सुना। आखिर में उन्हें जिंदगी से समझौता करना पड़ गया। उन्होंने कमाठीपुरा के वेश्यालय में रहना स्वीकार कर लिया। वेश्यालय में रहते हुए भी गंगूबाई ने सही गलत की हमेशा पहचान रखी। उन्होंने डॉन करीम लाला को राखी भी बांधी। सेक्स वर्कर्स के लिए बहुत काम किया। मुंबई के आज़ाद मैदान में दिए गए एक भाषण में उन्होंने पूरी भीड़ को थर्रा दिया था। इसमें उन्होंने कहा था कि अगर कमाठीपुरा की औरतें ना हों तो मुंबई की सड़कें औरतों के लिए सुरक्षित हो जाएंगी। मर्दों का वहशीपना वो वेश्याएं झेल लेती हैं जिनको लोग नीची नज़र से देखते हैं। इसी Gangubai Kathiawadi की तस्वीर कमाठीपुरा के कई कमरों में सेक्स वर्कर्स ने लगाई। उन्हें मैडम ऑफ कमाठीपुरा कहा जाता था। Sanjay Leela Bhansali जो फिल्म बना रहे हैं, पहले वो सितंबर दो हज़ार बीस में रिलीज होने वाली थी, लेकिन कोरोना की वजह से लगे लॉकडाउन के कारण ये प्लान फेल हो गया। अब लॉकडाउन के बाद फिल्म की shooting दोबारा शुरू कर दी गई है। आपके लिए खबर लिखी हमारी साथी लालिमा ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop.